आखरी ओवर का रुमांच छे गेंदों पर चाहिए थे 16 रन पाकिस्तान अपनी जीत मान चुका था विराट हार्दिक क्रिस्पर थे, सामने नवास थे और देखने वाले करोडों लोग जिनकी थड़कने बढ़ रही थी जब 12 पर 31 चाहिए थे, तब विराट ने क्या सोचा, कैसे टी मिडिया को जीत दिला दी एक एक गेंद का रुमांच आपके सामने रखेंगे अगर इस मैच को किसी ने आखरी के दो वर नहीं देखा, तो शायद वो आज बहुत कुछ चूग गया उसे समझ महीं आएगा कि आखिर काल आखिर में क्या चमतकार हुआ बारा केंदो पर चाहिए थे 31 रन, शेयद पाकिस्तान भी ये सोच चुका था कि वो जीत गया मैदान से पाकिस्तान इस समर तक पाकिस्तान की होसला अफजाई कर रहे थी लेकिन जीत की स्क्रिप्ट तो अभी लिखी जानी थी विराट सोच कर आय थी कि आज जीत की स्क्रिप्ट लिक उस पर साइंग करेंगे उन्होंने टै कर लिया था कि वो छोड कर नहीं जाएंगे वैसे भी उनका तो रिकॉर्ड है कि जिस मैच में वो नाबाद रह गए मानो वो मैच टी मिडिया जीत करी वापस लोटेगी और आज भी वही हुआ तो अबर में चाहिए थे 31 रन विराट कोली और हारदिक पांडय क्रिस पर थी रउफ 19 वावर करने आये थे जिस वक्त एक 30 रनों की दरकार थी उन्होंने शानदार गेंड डाली हारदिक पांडय लंबा शोट खेलना चाहते थे लेकिन एक ही रन ले पाए 19 वावर की दूसरी गेंड विराट कोली चाहते थे कि एक स्लैप्ट लगाए लेकिन यहां भी सिर्फ एक ही रन मिला यानि अब टेंशन बढ़ चुकी थी दो गेंडों पर सिर्फ दो रन आये अगली गेंड हारदिक ने खाली निकाल दी कोई रन नहीं उसके बाद चोथी गेंड पर हारदिक ने एक रन लिया यानि चार गेंदों पर तीन रन और चाहिएं थे 31 रन अब भला कैसे होगा लेकिन आखिर में दो छक्के जो ये बता रही है कि पांचवी और छटी गेंद पर राउफ के दो छक्के जड़ विराट कोली ने बता दिया कि मैंच अभी गया नहीं वो हमारे हाथ में है विराट कोली ने राउफ की गेंद पर ऐसा चक्का लगाया कि हार कोई देखता रह गया किसी को विश्वास नहीं हुआ कि ये क्या था उसके बाद आखरी गेंद थी और उन्होंने रिस्ट की ताकत दिखाई अपनी कनाईयों की ताकत से लेट ओफ फाइन लग पर ऐसा चक्क से एक ओवर स्पिनर के रूप में बचा हुआ था जो सिर्फ नवास को जिम्मदारी दी गई बाबाराजम शायद सोच रही थी कि आसानी से जीत लेंगे 16 रन बहुत बड़े हैं लेकिन विराट के सामने तो बड़ी बड़ी चटाने धेर हो जाती है और कोली ने आज अपन विराट रूप दिखा दिया भारी भरकम तरीके से इस मैच को कैसे मुठी में कर लिया ये किसी ने सोचा नहीं था लेकिन जटका तो उस वक्त लगा टीम इडिया को जब हार्दिक पांडिया पहली गेन पर नवास की एक बड़ा शौट खेलना चाते थे लेकिन सीधा गेन बाबाराजम के हातों में चली गई यहाँ पर विराट को भी जटका लगा लेकिन वो ठिटके नहीं हटे नहीं उन्होंने अपना रिदम खोया नहीं आगली गेन पर कार्तिक आये कार्तिक ने एक रन ले लिया और सीधा स्ट्वाइक कोली को दे दी उसके बाद विराट कोल की दरकार थी क्योंकि जीतने के लिए 16 रन चाहिए थी उसके बाद चौथी गेन जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया ये गेन विराट कोली ने 6 रन ओपर पहुचा दी लेकिन गेन उनकी कमर से उपर थी लियाजा यहाँ पर अमपार ने सीधा उसे नौबॉल दे दिया जि उसके बाद दबाओ अब नवाज पर पूरी तरह से आ चुका था वो समझ चुके थे कि विराट कोली अब छोड़ेंगे नहीं अब वो मैच कर जीत कर ही जाएंगे ऐसे मैं नवाज करें भी तो क्या गेन तो विराट के सामने ही डालनी थी लेकिन अगली गेन उन्होंने व पूरे कर लिए इस तरह से भारत को अब जीतने के लिए तीन गेंदों पर दो रन चाहिए थी अगली गेन पर कारतिक एक शौट लगाना चाहते थी लेकिन वो आउट हो गए और स्टंपिंग होते ही वो वापस चले गए और यहां से भारतिय टीम को बड़ा जटका लगा लेकिन अभी भी मैच खत नहीं हुआ था दो गेंदों पर दो रनों की दरका अश्विन के पास मौका लेकिन गेंद नमाज से गलती हो गई दवाओ में ना जाने क्या-क्या गलती होती है नमाज ने इस गेंद को वाइड डाल दिया जिस तरीके से वाइड डली एक रन हाया और मैच टाई हो गया अब मानो ये हो चुका था कि अगर भारत एक रन और ना भी बना पाया तब ये मैच टाई होगा और सूपर ओर की और जाएगा और अगली गेंद पर रश्विन ने एक शानदार शॉट लगाते हुए मैच में भारत की जीत करा दी और इस तरीके से टीम इडिया इस मैच को शानदार अंदास में जीत कई लेकिन दो वर का रोमांच ये बता गया कि पाकिस्तान के खिलाब टीम इडिया कुछ अलग ही होती है यहाँ पर टीम इडिया छोड़ती नहीं बलकी तोड़ कर रख देती है Bureau Report, Head Blinds Sports